Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Brahmo Samaj के बारे में। देखिए, पिछले वीडियो तक हमने चैप्टर के सारे पार्ट्स को कॉम्प्रिहेंसिवली कवर कर चुके हैं। कैसे? तो जितने भी टॉपिक्स थे, सब टॉपिक्स थे, हर चीज को हमने एक्सटेंसिवली पढ़ा है, हर चीज को समझा है। अभी क्या है, जो आपके लास्ट टॉपिक्स हैं, क्या है, ऑर्गेनाइजिंग फॉर रिफॉर्म। तो उसमें अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में डिटेल्स दिए कि कौन-कौन से ऑर्गेनाइजेशंस आई जिन्होंने बदलाव लाने का प्रयास किया। तो अब, अब हम क्या करने वाले हैं, उन्हीं सारी डिटेल्स को वन बाय वन पढ़ने वाले हैं। क्यों? क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है वन मार्क्स के पर्सपेक्टिव से और जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आगे आप एग्जाम देते हो अगर कोई सा, तो वहां पे इन सारी चीजों से डिटे-, डिटेल्स पूछी जा सकती है और पूछी जाती है, ठीक है। तो उन सारे सेंस में क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है ये। तो अब हम हर ऑर्गेनाइजेशन को वन बाय वन पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे क्या चीज है, उनके पीछे के लॉजिक वगैरह सारी चीजें, ठीक है। तो ब्रह्मो सभा, Brahmo Samaj जो आज हम जानते हैं वो पहले ब्रह्मो सभा के नाम से जानी जाती थी, फिर ब्रह्मो सभा से उसका नाम कर दिया, it was renamed as Brahmo Samaj, ठीक है। आगे क्या है, it was considered as the first reform movement. East plus west क्या है ये समझाता हूं मैं आपको। देखो, जैसे हम हमारी कंट्री में बात करते हैं अगर रिफॉर्म की, ये रिफॉर्म का ट्री है, ठीक है, रिफॉर्म ट्री मान लो, इसका नाम रिफॉर्म ट्री। तो इसकी जो रूट्स है ना, वो रूट्स Brahmo Samaj से ही निकल के आती है, क्योंकि Brahmo Samaj ने पहली बार रिफॉर्म लाने की बात करी। Brahmo Samaj कहती है कि ईस्ट और वेस्ट के जो आइडियाज हैं, ठीक, तो जैसे ओरिएंटलिस्ट थे तो वो क्या बात करते थे कि हाँ ईस्टर्न वर्ल्ड का नॉलेज लो, एंशिएंट नॉलेज लो, ये सारी चीजें लो। और एंग्लिसिस्ट जो थे, हमने पढ़ा है पिछले चैप्टर में, तो एंग्लिसिस्ट जो थे वो क्या बोलते थे कि नहीं, हम तो western knowledge is superior knowledge, इस तरह की सोच चलती थी। लेकिन Brahmo Samaj जब स्टैब्लिश की गई तो उसने एक सिंक्रेटिक ट्रेंड डेवलप किया, एक ऐसा सिस्टम डेवलप किया जिसमें क्या हो, ईस्टर्न और वेस्टर्न वैल्यूज को एक साथ जोड़ के देखा जाए, ठीक है। तो ये अचीवमेंट रहा Brahmo Samaj का, ठीक है। It was considered as the first reform movement. किसने स्टार्ट की है, तो हम ये चैप्टर में भी पढ़ चुके हैं। ध्यान रखना है कि Brahmo Sabha was started by Raja Ram Mohan Roy. तो, uh, it was founded in, uh, 1830, 1813 में राजा राम मोहन रॉय ने इसे स्टैब्लिश किया था, ठीक है। मेन प्रायोरिटी जो थी तो Women अपलिफ्टमेंट, Caste टैबूज जो थे, Caste इनइक्वालिटीज जो थी, इन्हें खत्म करना था। और उसके बाद में अगर जैसे देखोगे ना तो Brahmo Samaj का मतलब क्या होता है, दी सोसाइटी ऑफ गॉड, भगवान की सोसाइटी, ब्रह्मो, ठीक है, भगवान ब्रह्म की, Brahmo Samaj तो ब-, ब-, ब्रह्म की क्या है, ये एक समाज बनी हुई, एक सोसाइटी बनी हुई, ग्रुप बना हुआ है, तो उस तरह से कंसीडर किया गया। अब ये भगवान की सोसाइटी कैसे हो गई, तो मतलब भगवान क्या है, भगवान क्या है तो जहां पे प्योरिटी हो, ठीक है, जहां पे क्या हो, किसी प्रकार का छल कपट ना हो, ये सारी चीजें भगवान है। तो उस सेंस में कंसीडर किया गया था कि हाँ ये Brahmo Samaj जो है तो वो क्या बनाएंगे, हम एक ऐसी सोसाइटी बनाएंगे जहां सब भगवान के बराबर होकर रहे, ठीक है, आपस में समान रूप से रहें। तो वो एक कंसिडरेशन लेके Brahmo Samaj स्टैब्लिश की गई थी, ठीक है। It prohibited all forms of idolatry and sacrifice, इस चीज को समझो। तो Brahmo Samaj में क्या होता है कि इनका एक जो मेन पर्सपेक्टिव या फिर जो आपकी बुक में लिखा है कि जैसे एक मेन फंक्शनिंग क्या रही है कि it prohibited all form of idolatry and sacrifice. Idolatry क्या होता है? आइडियोलेट्री मतलब मूर्ति पूजा। तो अब इन्होंने कहा भगवान तो निरंकार है, कोई ऐसा ऐसा तो नहीं है कि फॉर्म है कि हाँ ऐसी मूर्ति होती है शंकर भगवान की, या फिर ये ऐसे ही है शंकर भगवान मैंने जाके देखा था, वो किसी ने नहीं देखा ना उन्हें। तो उन्होंने क्या बोला कि आइडियोलो आइडियोलेट्री वाला सिस्टम नहीं होना चाहिए, ठीक है। आइडियल्स मत बनाओ आप, अलग अलग क्या बना दे रहे हैं कि मूर्तियां बना दे रहे हैं और फिर मूर्तियों की पूजा कर रहे हैं, मूर्तियों को डुबा रहे हैं, मतलब विसर्जन के लिए ले जाते हैं जैसे, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्या नहीं होना चाहिए, ये किसने कहा? Brahmo Samaj के लीडर्स ने और फाउंडर्स ने। फिर उसके बाद में दे ऑल्सो प्रोहिबिटेड सेक्रीफाइस। अब क्या होता था कि उस समय पे, आज तो वैसे कम हो गया, लेकिन उस समय पे सेक्रीफाइस का कंसेप्ट था, ठीक है, बलि देना। तो आप क्या है, वो जानवर जो बोल भी नहीं पाते हैं, ठीक है, उन जानवरों को क्या कर देते हैं आप, बलि सेक्रीफाइस के नाम पे, रिचुअल्स के नाम पे क्या कर देते हो, उनका गला काट देते हो। तो इस तरह से क्या होता है कि they prohibited all form of idolatry and sacrifices. आ गया समझ में ये? तो इन सारी चीजों को अपोज किया। उसके बाद में they believed in Upanishads. Upanishads क्या है, इस चीज को समझना। देखो, अगर आप एंशिएंट टेक्स्ट की बात करते हैं तो एंशिएंट टेक्स्ट में क्या है, वेदास हैं। अब वेदास जो हैं तो वेद के खत्म होने के बाद में जो टेक्स्ट मिलते हैं हमें, ठीक है, तो वेद के बाद में हमें उपनिषद मिलते हैं, ठीक। अब उपनिषद जो मिलते हैं तो उपनिषद का मतलब क्या है कि वेद और उपनिषद में आपको अगर बेसिक डिफरेंस बता दूं तो वेद में क्या है, बहुत ज्यादा क्या सारी चीजें बताइए, बहुत ज्यादा रिचुअल्स वगैरह बताए हैं कि ऐसा करो, मतलब वहां पे क्या है पूरा का पूरा प्रैक्टिकल रिलीजन को जोड़ दिया है, ठीक है, प्रैक्टिकल रिलीजन को जोड़ दिया कि बताया इस तरह से यज्ञ करना है, इस तरह से हवन करना है, इस तरह से आपको क्या करना है, पूजा करना है, ये मंत्र बोलना है, ठीक है, ऐसे चैंटिंग करना है, वो सब वेदों में आ गया। लेकिन उपनिषद जो है तो उपनिषद क्या है, वो स्पिरिचुअलिटी को सही मायनों में एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है, वो लाइफ को रीजन से जीना सिखाते हैं। तो इस सेंस में क्या है कि बहुत सारे बाद में जो इंटेलेक्चुअल्स आए, ठीक है, रिफॉर्मर्स जो आए, तो उन्होंने वेद को क्या कंसीडर किया, वेदास को उन्होंने ऐसा कंसीडर किया कि यार इसमें क्या है, कर्मकांड ज्यादा है, ठीक है, ये करो वो करो। लेकिन उपनिषद जो है तो वो क्या है, जो ह्यूमन क्वेश्चन ऑफ सर्वाइवल है ना कि मनुष्य है तो क्यों है, उस बेसिक फीचर पे या फिर कह सकते हो उस बेसिक थिंकिंग पे आइडियाज देते हैं उपनिषद। तो ये रिफॉर्मर्स जो थे, Brahmo Samaj के जो लोग थे, वो उपनिषद में ज्यादा विश्वास रखते थे। क्यों? क्योंकि वो जस्टिफाइड थे थोड़े से, ठीक है, एक जस्ट सोसाइटी बनाने का प्रयास किया गया उपनिषद में जो लिखा हुआ है उन टेक्स्ट के हिसाब से। क्लियर है? They forbade its member from criticising other religious practices.
ठीक है, दूसरे धर्म की प्रैक्टिसेस मतलब क्या है, जैसे मान लो क्रिश्चियनिटी में कुछ है तो आप ऐसा नहीं है कि Brahmo Samaj के मेंबर क्रिश्चियनिटी को क्रिटिसाइज करेंगे, ठीक है, या फिर हिंदुइज्म में कुछ है तो ऐसा नहीं कि Brahmo Samaj के मेंबर जो है हिंदुइज्म की उस प्रैक्टिस को क्रिटिसाइज करेंगे। मतलब आपको सभी धर्म को क्या देखना है, समान नजरों से देखना है। और सभी धर्म को जब समान नजरों से देखोगे तो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी ये भी बन जाएगी कि जिस भी धर्म में जो भी गलत है, ठीक है, चाहे वो आपका धर्म हो चाहे वो दूसरे का धर्म हो, उसे आप उसके अगेंस्ट में आवाज उठाना है, वही चीज है, ठीक है। तो they critically drew upon the ideals of religions such as Hinduism and Christianity. तो अब क्या होता है कि हिंदुइज्म और क्रिश्चियनिटी के जो आइडियल्स थे, जो जो आइडियाज थे, ठीक है, जो जिस भी तरह के क्या थे उसमें वैल्यूज वगैरह दी थी, तो उसके पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों डायमेंशंस पे क्या किया, बहुत क्रिटिकली चीजों को एनालाइज किया Brahmo Samaj के लोगों ने। देखा कि अगर ये प्रैक्टिस है तो इस प्रैक्टिस में क्या सही है, इस प्रैक्टिस में क्या गलत है। जो गलत था उसको उसे गलत कहा और जो सही था उसे सही कहा, और यही क्या होना चाहिए, वास्तविकता होना चाहिए। इसी तरह से काम होता है। तो Brahmo Samaj ने अगर देखा जाए तो सोसाइटी को रिफॉर्म लाने के लिए और भी बहुत सारे प्रयास किए, जैसे सती प्रथा वगैरह बैन करवाना, ये वो सारी चीजें, ठीक। अब इसमें देखो क्या है, तो एक प्रोमिनेंट लीडर कौन रहे, केशव चंद्र सेन, ठीक है। तो केशव चंद्र सेन जो थे, तो राजा राम मोहन रॉय की डेथ के बाद में Brahmo Samaj का जो कहते हैं एक्सपेंशन जो है वो केशव चंद्र सेन के अंडर में हुआ है। इन्होंने क्या किया, Brahmo Samaj को पूरे पैन इंडिया ऑर्गेनाइजेशन बनाया एक तरह से, अलग अलग पार्ट में, वेस्टर्न पार्ट में, सदर्न पार्ट में ब्रह्मो सभा जो है तो Brahmo Samaj जो है तो इनकी लीडरशिप के अंडर में क्या होती है, स्प्रेड होती है। अब देखो क्या है, लेकिन जो केशव चंद्र सेन थे तो कभी कभी लोग इन्हें मतलब कुछ थिंकर जो हैं, कुछ स्कॉलर्स जो हैं वो क्या कहते हैं, केशव चंद्र सेन जो थे तो इन्होंने क्या किया है, अपनी बातों में और अपने एक्शंस में दोनों में पैरिटी नहीं बना पाए। कैसे? क्योंकि widow remarriage, child remarriage, sorry child remarriage जो है तो चाइल्ड रीमैरिज के तो अगेंस्ट में बात करते थे, लेकिन इन्होंने खुद अपनी बेटी की क्या कर दी थी, बहुत ही कम उम्र में शादी कर दी थी। तो इस तरह से क्या है कि Brahmo Samaj के जो कुछ मेंबर्स थे वो केशव चंद्र सेन की लीडरशिप में क्या होते उतने खुश नहीं होते। इस कारण से Brahmo Samaj में और भी डिविजन्स और भी स्प्लिट्स होते चले जाएंगे, आगे आप बड़ी क्लासेस में और पढ़ोगे, ठीक है। ये ध्यान रखना है, क्योंकि मैंने जैसा आपको केशव चंद्र सेन के बारे में इसलिए बताया क्योंकि जो मैंने आपको कहा ना कि फर्स्ट रिफॉर्म मूवमेंट था, तो Brahmo Samaj से इंस्पायर होकर और भी दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस बनेगी जिन्हें हम आगे पढ़ने वाले हैं। I hope यहां तक चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.